दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट कैसा हो सकता है। तो देखिए, ये मार्केट देख के ऐसा लगता है कि मार्केट अभी भी मूड नहीं बना पाया कि बॉस कहाँ पर जाना है, और कुछ बहुत अच्छे साइन भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ बहुत आ, मतलब ठीक ठीक साइन भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ आ, मतलब थोड़ा न्यूट्रल फील आ रहा है। मैं आपको बताता हूँ क्यों। देखिए, ये जब मोमेंटम आया था तो ये जो ट्रेंड लाइन हमने यहाँ पर बनाई है, ये यहाँ पर एक ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया। तो <clears throat> एक इस तरह से ये माना जा सकता है कि बस यहाँ पर एक मार्केट ने एक पॉज लिया है यहाँ पर, ठीक है, मार्केट ने एक पॉज बनाया है यहाँ पर, और उसके बाद मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है, ठीक है। और कल का हमने एनालिसिस सिंपल सा ये कहा था कि बॉस अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो आपको थोड़ा सा मार्केट में नेगेटिव एक्सपायरी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। और आ, वैसे ही कुछ कुछ आपको मार्केट में देखने को मिला भी। हमारा बुलिश एक्सपायरी था कि बॉस अगर मार्केट ये हाई क्रॉस करता है तो हमें एक बुलिश एक्सपायरी मार्केट में देखने को मिल सकती थी। तो चलिए अब देखते हैं कि कल किस तरह से मार्केट बिहेव कर सकता है, कल किस तरह का हमें ट्रेड मिल सकता है। तो अभी जिस कंडीशन में मार्केट है, आपको यहाँ पर साफ तौर पर एक इनसाइड बार दिखाई दे रही होगी, ठीक है। तो ये इनसाइड बार मार्केट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर मार्केट अपसाइड पर इस बार को ब्रेक करता है तो अपसाइड पर अच्छा मोमेंटम हमें मिल सकता है, या फिर डाउन साइड पर ब्रेक करता है तो हमें डाउन साइड पर मार्केट ये ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर, करने तक मार्केट हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरह का कुछ कुछ मोमेंटम हम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मार्केट से, ठीक है। तो अगर मैं इंट्राडे बेसिस पर बात करूं तो इंट्राडे बेसिस पर मुझे ये समझ में आता है, यहाँ पर भी आपको ये एक ट्रेंड लाइन दिखाई देगी, किस तरह की ये एक ट्रेंड लाइन मार्केट में आपको दिखाई देगी। तो ये ट्रेंड लाइन अगर मार्केट अपसाइड पर क्रॉस करता है तो आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं, ठीक है। इंट्राडे बेसिस पर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर बाइंग हो सकती है मार्केट में, ठीक है। आपका stop loss previous swing low हो सकता है, या ये वाला, या फिर ये वाला हो सकता है, ठीक है। <clears throat> पोजीशन अगर मार्केट में Nifty के लिए बात करूँ तो Nifty के लिए मैं अभी भी बुलिश ही प्लान करना पसंद करूँगा। देखिए, आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं, अगर आप price action यहाँ पर समझेंगे, पिछला हाई ईयर, फिर ये लो बनाया, फिर एक हाई बनाया, फिर मार्केट ने एक नया लो बनाया, फिर एक हाई बनाया, फिर मार्केट ने एक नया लो बनाया, फिर मार्केट ने हाई बनाया, फिर ये लो बनाया, फिर हाई बनाया, ये लो बनाया। अब ये प्रीवियस हाई के ऊपर तो ट्रेड कर रहा है, परंतु एक जो मेजर हाई है, ठीक है, जो सबसे बड़ा हाई अगर मैं कहूँ तो ये वाला वो हाई है, ठीक है। तो इसके ऊपर जब मार्केट निकलेगा, ठीक है, तो हम मार्केट में बहुत ही कंफर्म तरीके से और मतलब सिंपल से एग्रेसिवली मार्केट में आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है, बाइंग साइड पर, ठीक है। तो वहाँ तक के लिए थोड़ा हमें वेट करना पड़ेगा, जब तक मार्केट वो पार नहीं करेगा, बस ये जो हर्डल मार्केट पार नहीं करेगा तब तक हमें बड़े ट्रेड बड़े मोमेंटम देखना मार्केट में थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। आपको मैंने हिंट तो दे ही दिया कि आपको कब बाय करना है। अगर मार्केट मान लीजिए ये जो स्विंग आज का जो स्विंग हाई है वो भी अगर मार्केट निकालता है तो भी आपको इनसाइड बार पर मार्केट में एक ट्रेड मिल जाएगा। और मेरे हिसाब से आपको स्टॉप लॉस अगर मार्केट में आप बाय करते हैं तो ये प्रीवियस कैंडल का इसका आपका एसएल हो जाना चाहिए, या फिर आप और कंजर्वेटिव एसएल डालना चाहते हैं तो एटीन थाउजेंड आपका एसएल हो जाना चाहिए, ठीक है। अगर मार्केट अपसाइड पर क्रॉस करता है तब की बात मैं कर रहा हूँ, अगर मार्केट डाउन साइड पर क्रॉस कर रहा है तो हमें बेरिश ट्रेड पर ही फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप बुलिश ट्रेड प्लान कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको रुक के इस कैंडल के ऊपर मार्केट में प्लान करना पड़ेगा। BANKNIFTY अगर देखेंगे सिमिलर आपको इनसाइड बार यहाँ पर भी दिखाई देगा और सेम आपको ट्रेंड लाइन यहाँ पर भी दिखाई देगी, ठीक है। यही ट्रेंड लाइन आपको Nifty में भी दिखाई दी थी, यही ट्रेंड लाइन आपको BANKNIFTY में भी दिखाई दे रही है। यहाँ से अगर ब्रेकआउट अपसाइड पर होता है तो एक अच्छा बाइंग मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है यहाँ पर भी। और यहाँ पर भी अगर आपने बाई करना है तो आपका फोर्टी टू थाउजेंड आपका एसएल हो जाना चाहिए, ये आपके लिए एसएल हो जाएगा। और अपसाइड पर मार्केट मुझे लगता है कि एटलीस्ट फिर फोर्टी थ्री थाउजेंड तक मार्केट को जाना चाहिए। अगर मार्केट अगर अच्छा बुलिश मोमेंटम करता है तो फोर्टी थ्री थाउजेंड तक <clears throat> एटलीस्ट मार्केट को जाना चाहिए। इमीडिएटली मैं नहीं कहूँगा कि कल ही कल ही पहुँच जाएगा, परंतु हाँ लंबे समय के आगे आने वाले समय मुझे लगता है कि मार्केट को अपसाइड तक मोमेंटम करना चाहिए इतना, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर आप फ्रेश बाय कर रहे हैं मार्केट में, फ्रेश बाइंग आप प्लान कर रहे हैं, देखिए अब ये जो स्लो मोमेंटम मार्केट में चल रहा है ना, ये जो स्लो मोमेंटम चल रहा है, मार्केट एक जगह टाइम स्पेंड कर रहा है, तो इन जगहों पर आपको ऑप्शन जो सेलिंग होता है ना, ये आपको बहुत फ़ायदा करता है, ठीक है। ये ऑप्शन सेलिंग इन जगहों के लिए बना है कि मार्केट अगर डिसाइड नहीं कर पा रहा कहाँ जाना है या फिर मार्केट टाइम स्पेंड कर रहा है, तो आपको बाइंग में उतना मुनाफा नहीं होगा, लेकिन ऑप्शन सेलिंग में आपको अच्छा मुनाफा हो सकता है। अगर मान लीजिए फोर्टी टू थाउजेंड का आपने पुट सेल कर दिया, ठीक है, पी यहाँ पर सेल कर दिया मान लीजिए, ठीक है, और फोर्टी टू थाउजेंड ये आपका एसएल है, तो मान लीजिए market up down up down यहीं पे कर रहा है, जैसे ये तीन चार दिन से मार्केट कर रहा है, ठीक है, अब गैप ओपन हुआ नीचे आ गया, आपको अभी भी कोई खतरा नहीं है। मार्केट फ्लैट ओपन हुआ नीचे गया, फिर अपसाइड पर क्लोजिंग दे दिया, आपको फिर भी खतरा नहीं है, ठीक है। तो जब तक मार्केट इसी जगह पर टाइम पास करता रहेगा आपको प्रॉफिट मिलता रहेगा। दो तीन दिन निकल गए, आप अपने ट्रेड से भी आपको इतना मुनाफा हो जाएगा कि आप अपने ट्रेड से एग्जिट ले पाएंगे प्रॉफिट में, ठीक है। मार्केट वहां से हिला भी नहीं है फिर भी, ठीक है। तो ये ये जो मेंटालिटी होती है, ये जो फ़ायदा है, ये ऑप्शन सेलिंग में आपको ज़्यादा मिलता है। तो ये जो अभी मार्केट दिखाई दे रहा है आपको, ये ऑप्शन सेलिंग वाला ही मार्केट है, ठीक है। यहाँ पर मुझे लगता है जो स्ट्रैंगल स्ट्रैडल मार के बैठे हुए हैं लोग, उन निश्चिंत बैठे होंगे एकदम, उनको कुछ भी करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप Nifty देखेंगे अगर मान लीजिए, ठीक है, Nifty देखिए, अब ये है ना कि अब आप पूछेंगे ये कैसे पता चलेगा कि बॉस यह मार्केट ऐसा है या ऐसा नहीं है, तो वो तो भाई देखो किसी को भी पता नहीं चलता है, ठीक है। और एक और बात आप नोट कर लीजिए, मार्केट हर तरीके का मोमेंट करेगा। मार्केट एक ट्रेंडिंग मोमेंट भी करता है, ठीक है, जो ट्रेंड ट्रेडर्स हैं उनके लिए भी करता है। मार्केट एक साइडवेज मोमेंटम भी करता है, जो मार्केट में स्ट्रैंगल स्ट्रैडल प्लान करते हैं उनके लिए भी मार्केट मोमेंटम होता है। मार्केट एक वोलेटाइल मोमेंटम भी करता है, जो स्कैल्पर्स होते हैं उनको प्रॉफिट देने के लिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हम जिस भी तरह के ट्रेडर हैं हमें उस तरह की ट्रेड करते रहनी है। जब मार्केट मेरे तरीके से मूव करेगा तब मैं मार्केट में अच्छा पैसा कमा लूंगा, जब मार्केट मेरे तरह से मूव नहीं कर रहा होगा तो मैं मार्केट में छोटा एसएल दे के मार्केट से निकल जाऊंगा।
ठीक है। तो <clears throat> इस तरह से आपने ट्रेड, आप क्या है कि देखिए हम तुर्रम खानी हो सकते हैं कि हर तरीके का हमें मार्केट में, हर तरीके के मार्केट में हमें ट्रेड करना आता है, ठीक है। हम वही है कि आप ऑलराउंडर भी अगर हैं, मतलब आप जितने भी ऑलराउंडर देखेंगे तो एक समय बाद उनका जो, जो करियर है, जो वो एक चीज़ पर ज़्यादा शिफ्ट होने लगता है, ठीक है। एक बैट्समैन है वो ऑलराउंडर है, उसको कहते हैं कि वो ऑलराउंडर है, मान लीजिए हार्दिक पांड्या हो गए, <laughs> ठीक है, वो ऑलराउंडर कहते हैं हम लोग, लेकिन ज़्यादातर उन पर डिपेंडेंसी जो है वो बैटिंग की ज़्यादा है, ठीक है। उसको बंदे को पता है कि भाई मुझे साइड साइड मतलब जैसे आपको ध्यान होगा कि जो पुराने क्रिकेट देखते हैं उनको पता होगा कि इरफान पठान इरफान पठान बॉलिंग बहुत अच्छी करता करते थे, फिर उनको बैटिंग भी कराने लगे तो वो बैटिंग भी काफ़ी अच्छी ठीक ठाक करने लगे, फिर उनको ऑलराउंडर कहने लगे, ठीक है। तो उनकी बॉलिंग जो है वो थोड़ी बहुत बिगड़ने लगी उस टाइम पे, ठीक है। तो हमें क्या करना है बॉस, हमें एक चीज़ बनना है, या तो हमने विराट कोहली बन जाना है बॉस, भैया मैं यही करूँगा, या फिर मुझे बुमराह बन जाना है, या मुझे बॉलिंग ही करनी है, ठीक है। इस तरह से आपने अपना ट्रेडिंग भी प्लान करना है, ठीक है। बहुत ज्ञान हुआ, अब आगे बढ़ते हैं, Open Interest देख लेते हैं हम। हालांकि आज तो कोई देखने का सेंस है नहीं। 18,000 पर फिर भी एक अच्छा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, वही आपको BANKNIFTY में भी 42,500 एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। एफ I data देखेंगे तो काफ़ी नेगेटिव है, ऑप्शंस का डेटा काफ़ी नेगेटिव है, मे बी एक्सपायरी का भी हो सकता है डेटा, ठीक है, परंतु नेट जो ऑप्शन का डेटा है वो भी नेगेटिवनेस ही बता रहा है। तो देखिए सिंपल सा मैंने आपको जैसा कहा कि मार्केट अभी भी डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि किस जगह पे जाना है, बड़ा मोमेंटम नहीं हो रहा किसी जगह पे, ठीक है। Nifty BANKNIFTY दोनों में इनसाइड बार बना हुआ है, ठीक है। तो ये जो हमारे लिए हाई और लो है इस कैंडल का बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी का जो स्लो मोमेंटम है उसको देखकर ऐसा लग रहा है कि ऑप्शन सेलिंग एक सही तरीका है। आप 18,000 के पुट सेल कर सकते हैं, 18,100 के पुट सेल कर सकते हैं और 18,000 का एसएल वहाँ पर लगाया जा सकता है। बुलिश ट्रेड करना अगर मार्केट हाई क्रॉस करता है एंड यहाँ पर and bearish if market crosses the low, ठीक है। अगर लो मार्केट क्रॉस करता है तो आपने बेरिश ट्रेड मार्केट में प्लान करना है, ठीक है। <clears throat> इतना आपने करना है। पोजिशनल ट्रेड मैं थोड़ा सा बुलिश साइड पर प्लान कर रहा हूँ कि अगर मार्केट अगर आ, अब मान लीजिए ये अगर मार्केट नीचे साइड पर आ जाता है, ये कैंडल का जो लो क्रॉस कर लेता है, तो फिर आप फ्रेश एंट्री मत लीजिएगा बुलिश ट्रेड में। बट हाँ, अगर आपने करना है तो बुल पुट स्प्रेड हम लोग कर सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है स्लो मोमेंटम मार्केट में अच्छा निकल जाएगा वो। 18,000 के आसपास का आप बुल पुट स्प्रेड बना सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रहा बात Nifty BANKNIFTY की। बढ़ते हैं dollar की तरफ। dollar एक वही अच्छा मोमेंटम करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर शूटिंग स्टार भी आपको बना, बनता हुआ दिखाई दिया हंड्रेड ई एम ए के आसपास, और फिर मार्केट में एक अच्छा डाउनफॉल भी आता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर भी मैं कहूँगा कि यहाँ पर कॉल सेल आप प्लान करिए, ठीक है। जब मार्केट ये लो तोड़े तब आप यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं, ठीक है। पुट बाय किए जा सकते हैं, फ्यूचर्स में ट्रेड किया जा सकता है, यहाँ पर फ्यूचर्स यहाँ पर सेल किए जा सकते हैं, ठीक है। इस तरह का आप ट्रेड यहाँ पर प्लान कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Nifty BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो सर इस वीडियो को लाइक करिए, Sensibull Hindi चैनल को सब्सक्राइब करिए। जल्द ही मतलब मे बी नेक्स्ट मन इस मंडे से मैं हम लोग फिर से कैम वेब कैम वगैरह के साथ शुरू कर देंगे फिर से, जैसा हम पहले करते थे। और इसके साथ हमेशा की तरह अपना कैपिटल बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए। Have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.